अब हम देख लेते हैं रेडियो एक्टिवता। क्या देख लेते हैं हम? रेडियो एक्टिवता। तो वे तत्व जो प्रकृति में स्वतः ही विघटित होते रहते हैं, रेडियो एक्टिव तत्व कहलाते हैं। जिसे रेडियो सक्रियता भी कहते हैं, रेडियो एक्टिविटी भी कहते हैं, जैसे रेडियो विघटन भी कहते हैं, रेडियो एक्टिव विघटन। तो इनसे वे तत्व जो प्रकृति में स्वतः ही विघटित होते रहते हैं, रेडियो एक्टिव तत्व कहलाते हैं। इनसे निकलने वाली किरणें रेडियो एक्टिव किरणें कहलाती हैं तथा इनका गुण रेडियो एक्टिवता कहलाता है। तो वे तत्व जो प्रकृति में हैं, हमारी प्रकृति में है, वह जो गुण होता है स्वतः विघटन होने का, तो वे स्वतः विघटित होते रहते हैं और इनसे जो किरणें निकलती हैं, इनसे जो किरणें निकलती हैं वो रेडियो एक्टिव किरणें कहलाती हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं हेनरी बेकेरल। हेनरी बेकेरल अठारह सौ इक्यानवे में पोटेशियम यूरेनाइल सल्फेट से स्वतः उत्सर्जित होने वाली अदृश्य किरणों को अध्ययन किया, जो अंधेरे में एक फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करती हैं तथा जेड एन जैसे पदार्थों पर ये स्फुरदीप्ति यानी कि चमक उत्पन्न करती हैं। मैडम क्यूरी और उनके पति पी क्यूरी ने स्वतः उत्सर्जित होने वाली भेदन किरणों की घटना को रेडियो एक्टिवता नाम दिया। तो जो मैडम क्यूरी थी अपनी और उनके पति पी क्यूरी थे, उन्होंने इस घटना को रेडियो एक्टिवता नाम दिया। मैडम क्यूरी से देख लेते हैं हम। मैडम क्यूरी ने एक नए रेडियो एक्टिव तत्व रेडियम की खोज पिच ब्लेंड यानी कि यूरेनियम का खनिज था जो पिच ब्लेंड, अर्थात जिसका फॉर्मूला है यू थ्री ओ एट से की थी। रेडियम की खोज इससे की थी, इस वाले तत्व से की थी, जो कि यूरेनियम की तुलना में तीन मिलियन गुना था, तीन मिलियन गुना था ये। आजकल लगभग बयालीस रेडियो एक्टिव तत्व ज्ञात हैं। तो कितने रेडियो एक्टिव तत्व ज्ञात हैं? तो बयालीस। यदि पदार्थ अपने स्वयं के द्वारा विकिरण उत्सर्जित करते हैं तो उन्हें प्राकृतिक रेडियोधर्मिता कहते हैं। तो ये कैसी हो गई? प्राकृतिक यानी नेचुरल रेडियो एक्टिविटी हो गई। दूसरा है, यदि पदार्थ कुछ प्राकृतिक रेडियोधर्मी पदार्थ के विकिरणों से प्रभावित होकर, जी किससे प्रभावित होते हैं? रेडियो एक्टिव पदार्थों से प्रभावित होते हैं, तभी ये विकिरण का उत्सर्जन करते हैं। प्रभावित होकर विकिरण का उत्सर्जन करना प्रारंभ करते हैं तो इस घटना को हम प्रेरित या कृत्रिम रेडियोधर्मिता कहते हैं। तो रेडियो एक्टिवता को निम्न यंत्रों द्वारा मापा जा सकता है। वो यंत्र कौन कौन से हैं? जैसे आयनन कक्ष, गीगर मूलर काउंटर, समानुपातिक काउंटर, फ्लो काउंटर और एंड विंडो काउंटर और सेंसलेशन काउंटर और ये विल्सन क्लाउड कक्ष इलेक्ट्रोस्कोप द्वारा मापा जा सकता है। अब रेडियो एक्टिव उत्सर्जन की प्रकृति एवं लक्षण। तो ये जो रेडियो एक्टिव पदार्थ होते हैं, ये आप चित्र में देख सकते हैं कि ये लेड ब्लॉक यहाँ रखा हुआ है। जो अल्फ़ा कण होता है वो नेगेटिव की तरफ़ आकर्षित होता है, यानी माइनस की तरफ़ आकर्षित होता है। इसका मतलब है कि स्वयं पॉजिटिव होता है, यानी धनात्मक होता है। और बीटा धनात्मक की तरफ़ आकर्षित होता है, इसका मतलब है कि ये ऋणात्मक होता है और गामा में कोई आवेश नहीं होता। जो फोटोग्राफिक प्लेट है, इस पर ही इस तरीके से चलती है। ये लेड ब्लॉक रेडियो एक्टिवता प्रकृति के लक्षण तो अस्थायी नाभिक या कुछ तत्वों को क्षय के कारण रेडियोधर्मिता की घटना होती है। तो जब कोई तत्व क्षय होता है यानी नष्ट होता है तो उसमें रेडियोधर्मी घटना होती है। रेडियोधर्मी पदार्थ से उत्सर्जित विकिरणों की प्रकृति का अध्ययन रदरफोर्ड ने 1904 द्वारा विद्युत व चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में किया गया। ये तीनों, ये तीन प्रकार के अल्फ़ा, बीटा और गामा किरणों में विघटित हो गए। इन्होंने ऐसा अध्ययन किया कि कोई रेडियो एक्टिव पदार्थ है जो अल्फ़ा, बीटा, गामा किरणों का उत्सर्जन करता है और इसकी मात्रा जैसी समय निकलता जाता है, जैसे समय होता जाता है, इसकी मात्रा कम होती जाती है, मतलब वो वो पदार्थ है घटता चला जाता है, विघटन होता चला जाता है। अब देख लेते हैं इसकी अल्फ़ा, बीटा किरण और गामा किरण। तो जब अल्फ़ा किरण होती है तो आवेश और द्रव्यमान में क्या फ़र्क पड़ता है? तो अल्फ़ा किरण इसका आवेश दो इकाई धनात्मक तथा द्रव्यमान चार इकाई कम हो जाता है जब अल्फ़ा किरण उत्सर्जन होता है। जब उत्सर्जन, अब जैसे एग्जाम में लिखना है तो अल्फ़ा किरण वाला जो लक्षण है वो सभी एक तरफ लिख देंगे हेडिंग डाल के, और बीटा किरण वाले जो लक्षण हैं वो एक तरफ लिख देंगे, और अल्फ़ा किरण के बाद बीटा किरण के जो लक्षण हैं ये सभी लिख देंगे, इसके बाद गामा किरण के लक्षण लिख देंगे। और सरणी बनाकर भी आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं एग्जाम में, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो बीटा किरण जब उत्सर्जन होता है तो इसका आवेश वन इकाई ऋणावेशित तथा द्रव्यमान, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता द्रव्यमान में। जब गामा किरण उत्सर्जन होता है रेडियो एक्टिव पदार्थ से, इनमें कोई आवेश नहीं होता है, अतः ये नगण्य भार होता है, इसमें ना कोई द्रव्यमान परिवर्तन होता है ना इसके आवेश में कोई परिवर्तन होता है। अब इसकी जो पहचान कैसे करेंगे हम, तो इसकी पहचान है तो हीलियम नाभिक है टू एच ई फोर या एच ई टू प्लस रूप में हम इसे दिखाते हैं। और बीटा किरण की पहचान माइनस वन ई के ऊपर जीरो, यानी ये इलेक्ट्रॉन के रूप में निरूपित किया जाता है। और ये जो गामा किरण है ये उच्च ऊर्जा विकिरण है। है तो चुंबकीय क्षेत्र में जो क्रिया है इसकी, तो जो अल्फा किरण है ये कैथोड की ओर विचलित होते हैं, यानी कैथोड की तरफ यानी कि माइनस की तरफ ये झुक जाते हैं, और जो बीटा किरण है एनोड धनात्मक प्लेट की तरफ ये विचलित हो जाते हैं और इनमें कोई विचलन नहीं होता क्योंकि इनमें कोई आवेश नहीं होता है गामा किरण में।
और वेग कितना होता है? तो वेग प्रकाश के वेग का एक बटे दसवां भाग होता है। और जो बीटा किरण है इसमें वेग प्रकाश के वेग के समान होता है। और जो गामा किरण है, वेग जो होता है वो प्रकाश के वेग के समान होता है। और आयनन की क्षमता होती है जो अल्फा किरण की होती है तो ये बहुत अधिक होती है, बीटा किरणों से लगभग सौ गुना होती है। और बीटा किरणों की ये गामा किरणों से सौ गुना होती है। और इनकी जो आयनन क्षमता है ये बहुत कम होती है, क्योंकि इनका कोई आवेश ही नहीं होता तो आयनित कैसे करेंगे। अब जिंक प्लेट के पर प्रभाव, ये चमक उत्पन्न कर देती है अल्फा किरण, और बीटा किरण इस प्रभाव उत्पन्न नहीं करती है, और गामा किरण भी इस प्रभाव उत्पन्न नहीं करती है। भेदन क्षमता बहुत कम होती है अल्फा किरण की, और बीटा किरण की सौ गुना ज़्यादा होती है अल्फा किरणों से भेदन क्षमता, यानी भेदने की क्षमता बीटा किरणों से दस गुना अधिक होती है इनकी भेदन क्षमता। परास क्या होता है? बहुत कम होता है, ये अल्फा किरणों से बहुत अधिक होता है परास मान दूरी, और बहुत अधिक दूरी गामा किरण बहुत अधिक दूरी तक चलती है। उत्पादन की प्रकृति क्या होती है? एक अल्फा कण की क्षति द्वारा प्राप्त उत्पाद की परमाणु क्रमांक में दो इकाई तथा द्रव्यमान संख्या में चार इकाई की कमी हो जाती है। बीटा किरण की जब क्षति होती है, यानी बीटा किरण जब निकल जाता है तो पदार्थ में उत्पाद में परमाणु क्रमांक में एक इकाई की वृद्धि होती है तथा द्रव्यमान संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता। जब बीटा कण निकलता है तो इसमें एक इकाई की वृद्धि होती है, और जब गामा किरण निकलता है तो इसके द्रव्यमान संख्या तथा परमाणु क्रमांक में कोई परिवर्तन नहीं होता।